शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें यहां भूलूल पांडे हम सबको नीचा दिखाना चाता है उमारा थाना बंद करवाना चाहता है। प्रप्रटेशन से भार करना चाहता है। आपने जो किया है ना, इससे पक्का उसका कामिया भी पक्का हो गया है। अब अगर यह केस सॉल्ज नही होता है तो बदनामी तो होगा ही। लेकिन साल साथ यह थाना भी बंद हो जाएगा। और इसका पुरा जिम्मेदारी जो है ना, वो आपके बज़ा से होगा। सिर्फ आप। अच्छा, और हम यहां इस नौबत तक जो पहुंचे उसका जिम्मेदार कौन है। आप, पुषपाजी या फिर हम, या फिर सालों से चला रहा वो जेरेशन गैप जिसने घर घर का सुख चैन छीन रखा है। मैडम सर, आप यह जो करने का सोच रही है ना, यह बिल्कुल ही असंभव है। सास बहु के बीच में यह जो अंतर है, जो मतभेद है, खुद को ही सही मानने की जो जिद है, यह कभी खत्म नहीं हो सकती। नहीं मतलब हम भी एक सास है, इसलिए कह रहे हैं, इसका कोई इलाज नहीं है, मैडम सर। नहीं पुषपाडी, अब तो जो हो गया वो हो गया, अब हम पीछे नहीं हट सकते। इस नामुम्किन काम को अब हमें मुम्किन करना होगा। ठीक है, फिर बताएगे मैडम सर, अब के दिमाग में का चलना है, आप क्या सोच रहे हैं फिर ऐसा ही होगा। करश्मा सिंग इस केस में हमें आपकी जरूत नहीं है। कोई बात नहीं मैडम सर। आप हमें बताएगे क्या करना है। कुछपर जी हमें आपकी भी जरूत नहीं है। देखिए, एक केस बहुत चालेंजिंग हो गया है। और आप दोनों के रहने से बात और बिगड सकती है। इसलिए इस स्टेज पर आकर हम कोई भी रिस्क नहीं ले सकते। आप दोनों इस केस से फ्री है। करिश्म नैदर्न से कुछ आप जा सकती है। जय हैन माडम सुछ जय हलु पुष्पजी आप भी जय हैन माडम सुछ नमस्कार दर्शिको आज ना ही सरफ स्थाने का बल्कि पूरी महिला पुलिस पोर्स के इतिहास का वो पहला दिन होगा जो ना ही किसी ने देखा होगा ना ही सुना होगा सास और बहु के बीच सद्यों से चलती आ रही कभी ना खत्म होने वाली जंग आज खत्म हो जाएगी और इस इंपॉसिबल काम को पूरा करके दिखाने वाली है एसे चोहसीना मलेग वो भी आप सब के सामने ओन कैमरा लाई इस अदालत में तालिया अगर ऐसा होता है तो इस थाने के लिए बहुत बड़ी बात होगी और अगर ऐसा नहीं होता है तो यह बात भी पक्की है कि इस हार की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़े की महिला फुली स्थाने को अब होता क्या है यह जानना तो बहुत दिल चस्प होगा तब तक के ल आज तक दुनिया ने जोक्स सुने होंगे पर अब पहली बार पुरी तुनिया जोक्स तेखेंगी वो भी लाइब आपकी महरबानी से अरे बहुत मज़ा आने वाला है बहुत एंटर्टेन्मेंट होने वाला है आप सब को अल देश्ट एडवान्स में चल निदूर्टे अपे जब थाने को हारते ही देखना था तो तीवी पी तेख ले ठा यहां आने की ज़डूरत थी अपना नहीं तो कम से कम मेरे टाइम का तो वेल्यू कर मतलब शर्र्ण आप अपने टाइम का वेल्यू किजिये बताएं इतना वका कितना कीमती वक्त है आपका है कि नहीं? अरे पुद्धिहीन! दूश्मन को हराने से जादा उन्हें हारते वए देखने में मजाता है इस थाने को मैं हारते वए देखना चाहता हूं आज भी और पैस थाना प्रतियोगी तामें भी जा समझा? आज चला? आज चला? माडमस, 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 माडमस आप दुनों क्या कर रहे हैं? हमने कहा थाना में आपके जरूत नहीं है ने, ने, हम नहीं नहीं आना चाहते थे हम नहीं आया है, यह हमको खीच के लाई है हमारा अपहरन करके हमको जबरदस्तियां लाई है पुष्पा जी माडमसर, आपने एसाई करिश्मा सिंह और कॉंसर्बल पुष्पा सिंह को यहां आने से मना किया था ना मगर सास बहु तो आ सकती है तो हम यहां सास बहु की हैसियत से आये है हा लेकिन क्यू आये? आप यहां सास बहु की बीच में शुलह कराने जारी है हा तो हम भी यही कह सकते हैं कि अगर बहु अच्छे से समझने लगे सास को तो यह तैंटा जो है सास बहु की बीच में वो खतम हो जाएगा इसलिए इसलिए इस केसे हम आप दोनों को दूर रख रहे थे अब जाएए जाकर बैठी अपने अपनी जगा पर ごla! इने, जाएए जाएए किया लगता है जीति? किựण लगता है संतुजी और बहुत कुछ लगता है क्या-क क्या बत tut में को आप नहीं सम्झेंगी तो लगेगा से जखे मैडम सर के आह पूछ रहे ना च्छ रहें साथ नेवला के बाद से जो सबसे बड़ा दुस्मनी है ना उही वाला दुस्मनी है जो आधिकाल से चलता रहा है और कहते हैं हमको बड़ा खराब लग रहा है लेकिन मैडम सर ने 200% इस मामला मद फेल हो जाएंगे गरंटी लिख लीजिए वेल्कम यहां मौझूद सभी लोग और लाइफ स्ट्रीम पर हमें देखने वाली हर सास बहु का हम हसीना मलेक एसेचो महिला पुरिस्थाना जनपत लखनाव स्वागत करते हैं अज यहां इस जनता की अदालत में हम बहुत ही एहम और सदियों से पूछे जाने वाले सवाल का जवाब ढूंडेंगे आखिरकार सास बहु को एक दूसरे से प्रॉब्लम क्या है एक प्रॉब्लम हो तो बताए ना अरे बोलिये बोली आप सुपी आपी प्रॉब्लम है शांद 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 प्लीज प्लीज आप सब शांद हो जाये आप सब को मौका दिया जाएगा जवाब देने का लेकिन इस तरह से नहीं आप सब के पास पैन और पैड हैं ओके तो अब आप इन पर अपनी प्रॉब्लम्स लिखना शुरू कीजिए अहां अरे पेपर कम पड़ जाएगा इतनी हैं कि की तो अब चीता चतुरवेदी और संतोष्शरमा एके करकर चिठ्थिया पढ़ना शुरू करेंगे यह क्या यह तो कोरा पीपर है यह सास को तो अपनी बहु से कोई प्रॉब्लम ही नहीं है संतो जी दूसर अप तरफ पलटके देखिए उधर लिखा हो है पढ़ना शुरू करें प्लीज तंग आ चुकी हूं में अपनी बहु से हर वक्त बस सोना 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 यह नहीं तो इसमें प्रॉब्लम के आ गोल तो हर किसी बशनने । अच्या तब ही देख आघे भी लिखा है कि जैसे मौका मिलता है सो जाती जी अँ प्रॉब्लम नहीं कि नहीं प्रॉब्लम प्रॉब्लम मेरी सास को मैरी हर छिithas मेरी त्र्णैयं से मेरी खाने से मेरे पहनने से, मेरे उठने से, मेरे चलने से असल में मेरी सास ही एक सबसे बड़ी प्रॉबलम है मेरी बहु बिना मांगे मुझे ना नाश्ता देती है, ना खाना देती है, ना पानी देती है कुछ नहीं देती है मेरी सास मुझ पर हुकम चलाती है मेरी बहु सारा दिन बस सज्चती सवरती रहती है मेरी सास को मेरे पहनावे से प्रॉबलम है पेटू है दिन भर खाती रहती है एकदम थड़ क्लास खाना बनाती है हमेशा कुछ न कुछ जलाती रहती पत्तमीज है अकडू है जगडालू है कामचोर है चोर है मुफ्त खोर है पैसा उडाती है सारा दिन सर खाती है नौकरी पर नहीं जाने देती मुझे तो जीने नहीं देती जलती है हाथ मलती है चुडैल दायन छिपकली कडवी मुंगफली हट हट दूर हट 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 यह लिखाया? जो जो जटनी भी शिकायते हमने सुनी या जो इतने सालों से हम शिकायते सुनते आरहे हैं उन सब को सुनकर ऐसा लगता है कि यह जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनकी जड़ है नजरिया जो सास का भू से कभी मिली नहीं पाता क्योंकि दो पीडियों की सोच में हमेशा फर्ख होता है अरे का हसीना जी ना मतलब का इदर उदर यहां करें यहां मुद्दे पाइए पॉइंट पाइए करेंगी का और सिखाएंगी भी तो कौन जो ना खुद सास है ना बहू अजी हम कौन होते हैं किसी को कुछ भी सिखाने वाले सीखना तो दुनिया में सब कुछ खुद ही पड़ता है और यह सास बहुए भी एक दूसरे का नजरिया अब खुद ही सीखेंगी अच्छा उप कैसे अरे बैठ जाएए ना हर जगा टांग अरा आते है मतलब हम हम अपनी टांग आरा रहे हैं ते पैठ जाएए एसा करने के लिए हमें कोई भी एक सास बहु की जोड़ी चाहिए जो यहां पर आये आमने सामने खड़ी रहे और बाकी सास बहु को रिप्रेजेंट करे तो बताएए इस काम के लिए यहां कौन आना चाहेगा हम अएंगे मैंने मैंने संद्धी हम और करिश्मा जी के अच्छा है थिए में टूपर अच्छाए तो यह खे बना वंदी का खाड़े माया है यह नो प्लीजमा कंड बूलार यह थीलोग तो वर्दी के भोट्या नुन चाह्रे रहता है लोग आंपी बिना वर्दी का खाड चुछ माडम से, मनन भारे जिए प्लीज. मडम से, चीटा सही बोल रहा है, ना बोल दोना इंको. आप दोने से पूछा हमने. क्यों, मैंडम सा, मैं ना बोल रही इतीी, चीटा सुने निए. चल्ड, बाता हैंवारा है. चल्ड, चल्ड, चल्ड. सुभा शाम, बिना जगह देखे, बिना मौका देखे करती हैं, बहस. लेकिन इस बार, इस बार ये बहस थोड़ी हटके होगी, थोड़ी अलग होगी. क्योंकि इस बार आप दोनों को एक दूसरे की जगह लेकर बहस करनी हैं. इसका मतलब सास बनेगी बहु और बहु बनेगी सास. सारी बाते वहीं होंगी, सारी शिकायते वहीं होंगी, सारे प्रोब्लम्स वहीं होंगी. लेकिन आप बनेगी आदर्ष बहु और आप बनेगी आदर्ष सास. और फिर करेंगी बहस. तो शुरू करें? जी. क्ठें, अल्डे बेस्ट अच्छा बदना बई, क्या क्यातो हो, कौन जीतेगा, करिश्मा मडम पुष्वा मैडम? अँरो, पुष्वा मैडम तो बहुआल है तो करिश्मा मैडम भौकाल है, समझे? अबेड़ा तुम कोरेक्स कागास में लिख लो, जीतेगी तो पुष्वा मेड़ा, समझतो ना? लगी शर्थ बावा, डन ओके, शुरू कीजे समझ नहीं पा रहे हैं लो, कि हम क्या कहें और किस मूँ से तुमसे माफी मांगे, भहु रानीची? मुह से तुम से माफी मांगे बताओ नहीं मतब हम इतना टेंटें करते हैं तुम हमारा इतना चक जहलती हो हम तुम्हें हर बात पे टोकते हैं तुम इतना परेशान करते हैं लेकिन फिर भी तुम एक शब्द नहीं कहती हो मतब इतना कैसे जहल लेती हो तुम हमको भाउरानी हमको समझ में नहीं आता है अब हमने एक बात समझ लिये कि जब तुम थाने में हमारी सीने रह सकती हो तो तुम घर में हमारी सीने रह सकती है इसलिए इसलिए ये इचाबिया तुम संभालोगे अपसे घर तुम ही संभालोगे ठीक है? अभी नहीं नहीं सासुमा आप यह क्या कर रही है अभी आपकी उमर ही क्या है आपने देखा ही क्या है जिन्दगी में जो आप रिटार्मेंट लेने के बारे में सोच रही है देखिए देखिए आप ही इस घर की बॉस थी बॉस है और हमेशा बॉस रहेगी इसलिए जो चाब हम इतनी हम समझ सामझ नहीं यह ना है ना न और आप कितनी अच्छी है जो उस जहर को भी खाना मानकर खाती रही आज सक है ना? भाहुरानी, जहर ही सही लेकिन सही टाइम पर खाना तो देती हो, हमारे भरों से रहेंगे तो पूरा खांदान भूखा मर जाएगा हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही क्योंकि क्या है ना बहुरानी, सासो को बैटके सिरफ हुकुम चलाना आता है, क्यों? बिल्कुल सही यह तो आपका अधिकार है सासुमा, क्योंकि आप बड़ी है, धर की मालकिन है, अब मालकिन हुकुम नहीं चलाएगी तो फिर कौन चलाएगा हम, सही जारे पिस परिया, हाँ, सही का, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड मतलब सारा अधिकार हमारा है, तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है तुम इस घर की बहु नहीं हो, तुम भी इस घर का हिस्सा नहीं हो है नहीं नहीं साशुमा आप अही है आधिकार नहीं भाष लोग हैं वह बार्त के करते क्रें हैं हुम आज तब टुमारे एक भी जासले का हमने सम्मान नहीं किया नहीं मतब हमें भी तो रहले कभी किसी एक अग फैसले का सम्मान करना चाहिए कि नहीं? ठीक है, मगर अलमारी की चावी आप ही के पास रहेगे, कह रहे हैं हाँ ने क्या है ना, अगर अलमारी की चावी हमारे पास रहेंगे तो हम बेफुजूल के खर्चे करते रहेंगे मेहंगी मेहंगी चीजे घर में लाते रहेंगे जैसे कपड़े, घड़ी, मेहंगा काला चश्मा, है ना? और आपको आधी कीमत ही बताएंगे सच कहें सासुमा, हमको ना इस बात के लिए आपसे माफी मांगने चाहिए ऐसे कान पकड़ के माफी कहा भए मांग रहे हो तुम भाहुरानी, तुम माफी मत मांगो और यह जो खड़्चा तुम करती हो, यह क्या शिर्फ तुम अपने उपर ही करती हो आफ तुम को याद है तुमने हमें एक मुबाइल दिया था आधी रकम का बता के तुमने वो मोबाइल हमें क्यों दिया था? क्योंकि हमें वो मोबाइल बहुत जादा पसंद आ गया था पर उसका रकम सुनके हमारा हिम्मत नहीं होता कि हम उसको खरीद ले तुमने हमें उस मोबाइल का आदा रकम बताया ताकि हम वो मोबाइल इस्तिमाल कर सके याद है थोड़ा विश्वास हमें भी तो करना चाहिए न अपनी भव पर क्यों ऐसे अनावशना बेफ़जूल के खर्चे नहीं करेगी और अगर खर्च कर भी रही है तो घर का बचप का सोच के कर रही होगी इतना विश्वास तो हमें तुम पर होना चाहिए भहुराने की कल को अगर घर में कोई परिशानी आजाए कोई गड़बड हो जाए कोई इमर्जन्सी आजाए तो तुम्हारे अकाउंट में इतना इतना सेविंग जरूर होगा तुमने बचा के जरूर रखा होगा क्योंकि व सही कह रही है सच में हमें बहुत ही अच्छी और आदर्श बहु मिली हैं मतलब आपको बहुत अच्छी और आदर्श बहु मिली है जो सब के बारे में सोचती है तो जैसा आप चाहती है यह सारी चाबिया हमारे पास ही रहेंगी क्योंकि अब यह हमारा अधिकार है दीजे पुषपादी क्या बात है सासु मैं आज तो आप बिन ओवर एक्टिंग के हमारा नजरिया समझ कई आपका नजरिया तो आपका चश्मा लगाने के बाद ही हम समझ गहते बहु रानी और हम यह भी समझ गए है कि आप बच्चत भी करती है और उनी बच्चत के पैसों से ही आपने वो चश्मा खरीदा है का ना मतलब इक का चल रहा है अचंता जनार जन को बेवकूप समझ के रखे है का ना पहले से ही तयार किया हुआ नोटन की दिखा देंगे तो यह पबलिक मान जाएगी आपका बात अपनी बहु को गाड़ी लेने का अरे हरकीज नहीं देखिये कह रही है कि हरकीज नहीं देखिया अपका इतिकरम तो काम नहीं आया अपको नो और तिकरम हो तो बताईए एक मिनिट बिंदु जी आप एक बर अपनी बहु की बात समझने की कोशिच तो करिये हां तो आती अपनी बहु की जगा बहु बनकर और इसे कहिए कि ये मेरी सास बनकर दिखाए और मुझे कंविंस करें कि मैं कार खरीदूं अरे मैं चैलिंग देती हूँ ताम है ना तो अपनी बात मनवा के दिखा ले तो देखा अपने दर्शकों किता रोमान चक रहा ये सेशन हैसे चो हसीना मलेक ने कम से कम एक सास और बहु का जगए जगड़ा सॉल करके दिखा दिया पर इस केस के ओवरॉल मामले में दिल्ली अभी दूर है ऐसे चो हसीना मलेक का असली इम्तहान तो अब शुरू होता है इस सवाल के साथ कि क्या वो इशा और इंदू नाम की सास और भहु का जगड़ा सॉल करा पाएंगी देखते हैं इस अगरशा चाहिए अगर अगर केस हाथ से निकल गया तो हमारे थाने की इजद की फजियत हो जाएगी परसे ये बुल-बुल पांडे अलग आग में घीच होक रहा है मैडम सर, हमको समझ में नहीं आ रहा है, अब का होगा हम ये केस कैसे जीतेंगे, ये प्रत्योगीता कैसे जीतेंगे ऐसे हम हार गए तो नहीं करिश्मा सिंग, इस बार हम किसी भी कीमत पर हारना अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि सवाल अब सिर्फ किसी कॉंपेटिशन या किसी केस का नहीं है सवाल उस उमीद का है जो इस शेहर की लोगों ने हमारे महिला पुलिस थाने से लगाई है हम उस अमीद को नहीं तूटने दे सकते है तद जुर्बा कहता है हमारे नतीजा माइने नहीं रखता कोशिश माइने रखती है संतो शर्मा चीता चतरवेदी माडम साम आप दोनों के लिए काम है राउन टू की शरुवात करते हैं आप दोनों आईए अमने सामें अब मैं तुझे दिखाती हूं कि आदर्श बहुए कैसी होती है और अपने सास की सामने कैसे पेश आती है अब तु मुझे कार खड़िद वाने के लिए मना के दिखा दे क्या फाइदा जब आपने ठानी लिया है कि आपको मुझे समझने ही नहीं है तो उन हमें कुछ नहीं करना है दर गई दर गई दर गई ना बन जया ना सास बना लेना मुझे कार लेने के लिए इंदू जी, आपकी वहू को सास बनने की जरूरत ही क्या है, जब आपकी खुद की सास यहां मौजूद है. मेरी? जी. यह रही आपकी सासुमा, श्रीमती कमला देवी. जी. जी.